लेक्चर में हम लोगों ने बेटा DNA Replication स्टार्ट किया था और DNA Replication में हम बात कर रहे थे एक्सपेरिमेंटल प्रूफ की। एक्सपेरिमेंटल प्रूफ में हमने बात किया था कि दो साइंटिस्ट थे, एक तो थे मतलब दो एक्सपेरिमेंट किए गए थे, एक एक्सपेरिमेंट किया था मैथ्यू मेसेल्सन एंड फ्रैंकलिन स्टेहल ने, ये हमने बात की थी। और दूसरा एक्सपेरिमेंट किया था टेलर एंड हिज कलीग्स ने, टेलर एंड हिज कलीग्स ने। वो दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, दो ग्रुप्स में एक्सपेरिमेंट किया गया था। दोनों ने ही 1958 में ही एक्सपेरिमेंट किया था बेटा। तो उसी के बेसिस पर हम आगे डिस्कस करते हैं। तो बेटा हम फर्स्ट एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करते हैं। मैथ्यू मेसेल्सन और फ्रैंकलिन स्टेहल ने क्या किया। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया बेटा, ध्यान से सुनना, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, ई कोलाई बैक्टीरिया को लिया और ई कोलाई बैक्टीरिया को एक ऐसे कल्चर मीडिया में ग्रो कराया। बैक्टीरिया है, कम स्पेस में ग्रो कर जाता है, आर्टिफिशियली उसने मीडियम सिंथेसाइज किया लैब के अंदर और उस मीडियम में नाइट्रोजन सोर्स के तौर पर सिर्फ नाइट्रोजन 15 दिया और नाइट्रोजन सोर्स उसने किस फॉर्म में दिया, अमोनियम क्लोराइड की फॉर्म में। ये पूछा जाता है नाइट्रोजन सोर्स किस फॉर्म में दिया, अमोनियम क्लोराइड। लेकिन चेंज क्या किया, ट्विस्ट क्या किया, नॉर्मल 14 नाइट्रोजन लेने की बजाय इसने नाइट्रोजन का हैवी आइसोटॉप लिया है। मैं दोबारा बता देती हूँ, उसने रेडियो एक्टिव आइसोटॉप नहीं लिया है, रेडियो एक्टिविटी के बेसिस पर वो डिफ्रेंशिएट नहीं करेगा, उसने हैवी आइसोटॉप लिया है। नॉर्मल जो नाइट्रोजन का आइसोटॉप होता है वो होता है 14, तो उसने नाइट्रोजन 14 डालने की बजाय इस न्यूट्रिएंट मीडिया में नाइट्रोजन 15 डाला। अब ई कोलाई बैक्टीरिया है, ये क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा अपने आप को, बाइनरी फिजन करेगा, लेकिन नए स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करने के लिए आप पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन पढ़ चुके हो, तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में नाइट्रोजनस बेसिस के अंदर आपने नाइट्रोजन पढ़ा है, तो अब जो नाइट्रोजन वो लेगा वो कौन सा लेगा, नाइट्रोजन 15। इसका मतलब जो भी स्ट्रैंड नया सिंथेसाइज होगा उसमें 14 की बजाय कैसा नाइट्रोजन जाएगा, 15। हालाँकि पेरेंटल जो ई कोलाई था उसमें तो नॉर्मल नाइट्रोजन था, लेकिन इस ई कोलाई को हमने नाइट्रोजन 15 कंटेनिंग मीडिया पे तब तक ग्रो कराया जब तक कि इसके अंदर जितने भी नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड थे, नाइट्रोजन फोर्टीन वाले, वो किससे रिप्लेस ना हो जाए बेटा? नाइट्रोजन फिफ्टीन से रिप्लेस ना हो जाए। तो इससे हमें क्या मिला? The result was that N fifteen was incorporated into the newly synthesized DNA. Newly synthesize क्यों कह रहे हैं बेटा? क्योंकि पेरेंटल तो था नाइट्रोजन फोर्टीन वाला, मान लो पेरेंटल को हम ब्लू कलर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो दोनों स्ट्रैंड रेप्लिकेशन कैसे करेंगे? दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएँगे और दोनों स्ट्रैंड टेम्पलेट का काम करेंगे। लेकिन जो नया नाइट्रोजन, नया स्ट्रैंड सिंथेसाइज होगा उसमें जो नाइट्रोजन आएगा वो कौन सा आएगा? नाइट्रोजन फिफ्टीन। और पेरेंटल में नाइट्रोजन कैसा था? Normal nitrogen. लेकिन नया जो स्ट्रैंड बन रहा है उसके लिए हम नाइट्रोजन सोर्स नॉर्मल नाइट्रोजन देने की बजाय नाइट्रोजन फिफ्टीन दे रहे हैं। तो इन दोनों के अंदर ही जो नया स्ट्रैंड सिंथेसाइज होगा उसमें नाइट्रोजन फिफ्टीन इनकॉर्पोरेट होगा, किसकी जगह पे? नाइट्रोजन फोर्टीन की जगह पे। ठीक है, तो हमारे पास ऐसे प्रोजेनी डीएनए मिल गए जिनका एक स्ट्रैंड तो नॉर्मल नाइट्रोजन कंटेनिंग है जिसकी डेंसिटी कम है, और दूसरा स्ट्रैंड जो बना वो एन फिफ्टीन कंटेनिंग है, इसलिए उसकी डेंसिटी क्या है? ज्यादा। ठीक है, अब हैवी नाइट्रोजन को नॉर्मल नाइट्रोजन से डिफरेंशिएट करने के लिए उसने क्या यूज किया बेटा? उसने यूज किया caesium chloride density gradient centrifugation. क्या यूज किया बेटा? Caesium chloride density gradient centrifugation use किया। सेंट्रीफ्यूगेशन हम ऑलरेडी पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इसमें जो होता है एक छोटी छोटी ट्यूब्स होती है बेटा, इन ट्यूब के अंदर हम मीडिया को डाल देते हैं जिसके अंदर भी हमें सेपरेशन करना है, और सेंट्रीफ्यूगेशन ऑन कर देते हैं, सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन हमारी ऑन कर देते हैं। तो ये डेंसिटी के बेसिस पर सेपरेट करेगी। कैसे? जो सबसे डेंसर होगा वो बॉटम में जाकर के अटैच हो जाएगा, मीडियम वाला बीच में अटैच हो जाएगा, सबसे लेस डेंसिटी वाला सबसे टॉप पे अटैच होगा। तो इन्होंने क्या किया, डीएनए के सैंपल लिए एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पे। डीएनए के सैंपल कैसे लिए बेटा? एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम। और वो रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम क्या था बेटा, ये चीज ध्यान रखना, वो रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम था जितने टाइम में वो ऑर्गेनिज्म अपनी एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी कर लेते हैं।
क्या पूरी कर लेता है? एक रेप्लिकेशन साइकिल। जैसे मैथ्यू मिजल्सन और फ्रैंकलिन स्टेहल ने जो ई कोलाई लिया वो 20 मिनट में अपनी एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी कर लेता है। तो इसके केस में हर 20 मिनट के बाद हमने डीएनए सैंपल लिया और डेंसिटी को मेजर किया, ठीक है। अगर ई कोलाई की बजाय हम कोई और ऑर्गेनिज्म ले, जैसे टेलर एटल ने फैबा बीन्स लिए, तो उनके लिए ये टाइम इंटरवल अलग हो सकता है बेटा। उनके केस में वो टाइम इंटरवल वो होगा जितने टाइम में वो ऑर्गेनिज्म अपनी एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी कर लेता है। तो जैसे ई कोलाई 20 मिनट में अपनी एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी कर लेता है, तो ये करने के बाद हमने सबसे पहले 20 मिनट के बाद सैंपल को चेक किया, फिर हर 20 मिनट के बाद हम रिजल्ट लेंगे, 40 मिनट के बाद, 60 मिनट के बाद, 80 मिनट के बाद। ये चार बार उसने रिजल्ट को मेजर किया, तो उसको क्या रिजल्ट मिला वो मैं आपको दिखा रही हूँ, ध्यान से देखना क्या रिजल्ट उसको ऑब्टेन हुआ था और क्यों हुआ था वो भी मैं कारण भी आपको बताऊंगी, तो ध्यान से देखना बेटा। मैथ्यू मिजल्सन एंड फ्रैंकलिन स्टेहल ने, ठीक है, इसने क्या किया बेटा, ध्यान से सुनना। इसने क्या किया, ई कोलाई बैक्टीरिया को तब तक ई नाइट्रोजन 15 कंटेनिंग मीडिया पे ग्रो कराया जब तक कि उसके पास जितने भी नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन 15 के ना हो जाए। जैसे कि ये हमने कहा था कि नाइट्रोजन 15 इनकॉर्पोरेट हो गया, तो ये अगली जनरेशन बनाएगा तो फिर से क्या हो जाएगा बेटा, ये नाइट्रोजन 14 वाला स्ट्रैंड इधर आ गया और 15 वाला इधर, 15 वाला इधर, 14 वाला इधर, तो इसमें नया स्ट्रैंड बनेगा वो तो 15 वाला बनेगा। तो उसने ऐसे ई कोलाई ले लिए जिनके दोनों स्ट्रैंड नाइट्रोजन 15 वाले हैं। तो ये देखो, जब तक ई कोलाई को नाइट्रोजन 14 नाइट्रोजन 15 कंटेनिंग अमोनियम क्लोराइड सॉल्यूशन पे ग्रो कराया, जब तक कि उसके दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन 15 इनकॉर्पोरेट ना हो जाए, उससे पहले कोई भी रीडिंग नहीं लेनी है, ठीक है। उसने फिर लास्ट में एक ऐसा ई कोलाई सेलेक्ट कर लिया जिसके दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन 15 है और उसकी डेंसिटी को मेजर किया। इस ट्यूब को आप ऐसे मत देखो, आप यूं मानो कि ये ट्यूब ऐसी है, ऐसे करके देखोगे तो क्योंकि दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन 15 है और नाइट्रोजन 15 हैवी डेंसिटी का मॉलिक्यूल है, तो डेंसिटी होगी बहुत हाई। तो सेंट्रीफ्यूगेशन जब हमने किया तो डीएनए आपका बॉटम पे आया, क्योंकि इसकी डेंसिटी क्या थी, हैवी थी। अब क्योंकि एक ही डीएनए स्ट्रैंड था और उसकी भी दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन 15 था, तो एक ही बैंड हमें दिखाई दिया, वो भी कैसा, हैवी डेंसिटी का।
अब हम क्या करेंगे, ई कोलाई को नॉर्मल नाइट्रोजन कंटेनिंग मीडिया पे शिफ्ट कर देंगे। किस पे शिफ्ट कर देंगे? नॉर्मल नाइट्रोजन 14 कंटेनिंग मीडिया पे। बेटा 15 पे तब तक ग्रो कराना है जब तक कि ई कोलाई के दोनों स्टैंड पे नाइट्रोजन 15 ना आ जाए, मतलब उसके पास जितने भी नॉर्मल नाइट्रोजन थे वो 15 से रिप्लेस ना हो जाए। उसके बाद जब हमें रीडिंग लेनी है तब हम इसको एक ऐसे कल्चर मीडिया पे ट्रांसफर करेंगे जिसमें 15 की बजाय नॉर्मल 14 नाइट्रोजन है। पहले हम 15 पे ग्रो करा रहे थे, अब रीडिंग लेंगे तो 14 कंटेनिंग मीडिया पे ग्रो कराएँगे, ठीक है। और जब ग्रो कराने के लिए 14 पे रख दिया तो एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद रीडिंग लेंगे, जैसे पहले 20 मिनट के बाद, फिर 40 मिनट के बाद, फिर 60 मिनट के बाद, फिर 80 मिनट के बाद, ऐसे हमें रीडिंग लेनी है। तो करके देखो, जब उसने 20 मिनट के बाद रीडिंग ली तो उसने क्या ऑब्जर्व किया कि बैंड तो आया एक ही, लेकिन वो बैंड हैवी डेंसिटी का नहीं आया। हैवी डेंसिटी का तो बॉटम में आता, वो कैसे डेंसिटी का आया? हाइब्रिड का। ध्यान से सुना, 20 मिनट के बाद उसने क्या रिजल्ट ऑब्जर्व किया कि रिजल्ट आया सिंगल बैंड, लेकिन हैवी की बजाय हाइब्रिड डेंसिटी का आया। फिर उसने अगली 20 मिनट के बाद रीडिंग ली तो उसने क्या ऑब्जर्व किया कि दो बैंड दिखाई दिए। कैसे? एक तो लो डेंसिटी का और एक हाइब्रिड डेंसिटी का। और बैंड की थिकनेस जितनी ज्यादा बढ़ती जाएगी ना बेटा, उतना हमें ये भी पता चल जाएगा कि लो डेंसिटी के डीएनए कितने हैं और हाइब्रिड डेंसिटी के कितने हैं। तो 40 मिनट के बाद जब हमने रीडिंग ली स्टार्टिंग से, तो लो और हाइब्रिड किस रेशो में आए? वन रेशो वन में। फिर उसने 60 मिनट के बाद रीडिंग ली, 60 मिनट के बाद उसने क्या देखा, लो और हाइब्रिड किस रेशो में आ रहे हैं? थ्री रेशो वन में। किस रेशो में आ रहे हैं बेटा? थ्री रेशो वन में, ठीक है। तो इस तरीके से उसने अपने रीडिंग्स को लिया तो उसने क्या ऑब्जर्व किया बेटा, इनिशियली तो एक ही बैंड आ रहा था हैवी डेंसिटी का, 20 मिनट के बाद एक डीएनए से दो बन गए तो भी एक ही बैंड आ रहा है हाइब्रिड का, फिर दो से चार बन गए तो भी एक ही बैंड आ रहा है ना, दो बैंड आ रहे हैं लो और हाइब्रिड के, लेकिन वन रेशो वन में। फिर 60 मिनट के बाद किया तो चार से आठ प्रोजेनी बन गई, तो रेशियो आ रहा है थ्री रेशियो वन, क्योंकि सिक्स आ रहे हैं लो और दो आ रहे हैं हाइब्रिड, ठीक है। फिर आठ से सोलह हो जाएँगे बेटा, और सोलह में भी कैसे ट्वेंटी, एट्टी मिनट के बाद आप क्या ऑब्जर्व करोगे बेटा, लो का, लो का नंबर हो जाएगा आपका सेवन रेशो वन, लो और हाइब्रिड का रेशियो क्या आएगा? सेवन रेशियो वन। क्यों? क्योंकि आठ प्रोजेनी से सोलह आ जाएँगी, हाइब्रिड हमेशा दो ही रहेंगी, और दो हाइब्रिड रहेंगे तो सोलह में से चौदह क्या रहेंगी आपकी लो डेंसिटी के डीएनए। तो रेशियो क्या आ जाएगा? Seven ratio one. और ये रेशियो सिर्फ कब आ सकता है? जब डीएनए रेप्लिकेट करे सेमी कंजर्वेटिवली। कैसे? ध्यान से देखो, स्टार्टिंग में हम लेके चले थे कि दोनों नाइट्रोजन पे नाइट्रोजन फिफ्टीन है, ले लिया हमने, डेंसिटी मेजर कर ली, हैवी डेंसिटी आई। अब हमने इसके अंदर एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी होने दी। कैसे? ये दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएँगे, डार्क कलर से मैंने रिप्रेजेंट किए, और दोनों ही स्ट्रैंड टेम्पलेट का काम करेंगे और दोनों ही अपना कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड सिंथेसाइज करेंगे बेटा। लेकिन जो कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड होगा उसमें नाइट्रोजन कैसा होगा? फोर्टीन। दोनों में, दोनों में जो नया स्ट्रैंड सिंथेसाइज होगा वो कैसा होगा? फोर्टीन। लेकिन पेरेंटल स्ट्रैंड में क्या है बेटा? फिफ्टीन है। तो हमारे पास दोनों प्रोजेनी डीएनए ऐसे आ गए जिनका एक स्ट्रैंड पेरेंटल है और एक न्यूली सिंथेसाइज्ड है। पेरेंटल स्ट्रैंड नाइट्रोजन फिफ्टीन कंटेनिंग है और न्यूली सिंथेसाइज जो स्ट्रैंड है वो नाइट्रोजन फोर्टीन कंटेनिंग है। तो क्योंकि एक ही डीएनए में एक स्ट्रैंड फिफ्टीन का है और एक फोर्टीन का, तो डेंसिटी कैसी आ गई? हाइब्रिड डेंसिटी आ गई। फिर इसने क्या किया, फोर्टी मिनट्स के बाद ऑब्जर्व किया। तो देखो अब ये डीएनए है तो क्या होगा, दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएँगे, तो एक में तो फिफ्टीन चला गया और एक में फोर्टीन चला गया। अब दोनों ही अपना कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड सिंथेसाइज करेंगे। अब कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड तो हमेशा ही क्या होगा, फोर्टीन, क्योंकि अब हम जो नाइट्रोजन सोर्स दे रहे हैं वो फोर्टीन दे रहे हैं। तो यहाँ पर नया स्ट्रैंड बना फोर्टीन, यहाँ पर भी नया स्ट्रैंड बन गया फोर्टीन। तो इस डीएनए की डेंसिटी होगी हाइब्रिड, क्योंकि एक स्ट्रैंड फिफ्टीन है और एक, अ, फोर्टीन है, इसकी डेंसिटी होगी लो। सिमिलरली इस पेरेंट ने भी अपने दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट किया, फोर्टीन एक में आ गया और फिफ्टीन एक में आ गया, दोनों ने अपना कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड सिंथेसाइज किया, वो कैसा, फोर्टीन वाला, लाइट कलर से फोर्टीन दिखा रहे हैं। तो इस डीएनए की डेंसिटी आई हाइब्रिड और इसकी डेंसिटी आई लो। तो हमारे पास दो लो डेंसिटी के डीएनए बन गए और दो हाइब्रिड के, तो लो और हाइब्रिड में रेशियो क्या आ गया, वन रेशियो वन। फिर सिक्सटी मिनट के बाद उसने क्या किया थर्ड जनरेशन में, अब इस पेरेंट में एक फिफ्टीन है एक फोर्टीन है, दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो गए, फिफ्टीन और फोर्टीन, नया स्ट्रैंड फोर्टीन सिंथेसाइज हो गया। सिमिलरली इसके दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो गए, नया स्ट्रैंड फोर्टीन सिंथेसाइज हो गया। सिमिलरली यहाँ पे नया स्ट्रैंड फोर्टीन, सिमिलरली यहाँ पे नया स्ट्रैंड फोर्टीन, ठीक है। लेकिन बेटा इसमें ट्विस्ट क्या आया वो आपको मैं बता देती हूँ। ट्विस्ट क्या आया कि ऐसा करने के बाद आपने क्या ऑब्जर्व किया कि हमारे पास प्रोजेनी आई एट, एट में से दो प्रोजेनी जो है हमारी वो तो ऐसी है जिनका एक एक स्ट्रैंड फिफ्टीन वाला है और एक एक है फोर्टीन वाला, और बाकी छह प्रोजेनी हमारे पास ऐसी है जिनके दोनों स्ट्रैंड फोर्टीन वाले हैं। तो इनमें जो लो और हाइब्रिड का रेशियो आया वो कैसे आया, छह लो है और दो हाइब्रिड है, तो रेशियो क्या आ जाएगा, थ्री रेशियो वन। अब सेम यही जो है आग-, अगली जनरेशन के लिए काम करेंगे। तो देखो एक दो तीन चार पाँच छह, छह डीएनए के दोनों स्ट्रैंड फोर्टीन वाले हैं, तो ये अपने दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट करेंगे तो बारह के बारह टेम्पलेट हमारे पास ऐसे बनेंगी जो फोर्टीन वाली होगी। तो बारह पे आपके नए बारह स्ट्रैंड बनेंगे तो वो बारह प्रोजेनी तो आपकी कैसी हो जाएँगी बेटा, लो डेंसिटी की। बच गए दो हाइब्रिड, तो दो हाइब्रिड में से जब इनके टेम्पलेट सेपरेट होंगी तो एक फिफ्टीन की है एक फोर्टीन की। फिफ्टीन वाला हाइब्रिड डेंसिटी का बनाएगा, फोर्टीन वाला लो डेंसिटी का, तो दो लो डेंसिटी के आपके यहाँ से बन जाएँगे। That means आपके बेटा फोर्टीन लो डेंसिटी के बन गए और दो कैसे बन जाएँगी, हाइब्रिड डेंसिटी के। तो इसलिए रेशियो क्या आ जाएगा, लो और हाइब्रिड का रेशियो आ जाएगा आफ्टर एटी मिनट सेवन रेशियो one. ठीक है, तो ये ऑब्जर्व किया था Matthew Meselson and Franklin Stahl ने, और उन्होंने ये प्रूव करके दिखा दिया कि ऐसे रिजल्ट सिर्फ कब आ सकते हैं जब डीएनए सेमी कंजर्वेटिवली रेप्लिकेट करे। कैसे रिजल्ट, उन्होंने इनिशियली, बेटा मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, ध्यान से सुनना, इनिशियली ई कोलाई को नाइट्रोजन फिफ्टीन कंटेनिंग मीडिया में ग्रो कराया, कोई रीडिंग नहीं ली। कब तक ग्रो कराया, जब तक कि उसके ऐसा ई कोलाई हमें ना मिल जाए जिसके दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन फिफ्टीन हो। अब हम वहाँ से रीडिंग की शुरुआत करेंगे। उसकी डेंसिटी को जब हमने मेजर किया, क्योंकि हमने एक ही डीएनए लिया है और दोनों स्ट्रैंड पे नाइट्रोजन फिफ्टीन है, तो उसकी डेंसिटी आई हैवी। अब हम ई कोलाई को ट्रांसफर कर देंगे ऐसे मीडिया में जिसमें फोर्टीन डाले, और फोर्टीन में डालने के बाद हर एक फिक्स इंटरवल के बाद हमने उसकी रीडिंग ली, और वो फिक्स इंटरवल क्या है, जितने टाइम में वो अपनी एक रेप्लिकेशन साइकिल पूरी कर लेता है। ट्वेंटी मिनट के बाद हमने एक ही बैंड ऑब्जर्व किया, वो भी हैवी की बजाय हाइब्रिड डेंसिटी का। फोर्टी मिनट के बाद दो बैंड मिले वन रेशो वन में, सिक्सटी मिनट के बाद दो बैंड मिले थ्री रेशो वन में, और एटी मिनट के बाद भी दो बैंड मिले, लेकिन किस रेशो में, सेवन रेशो वन में। वन, थ्री और सेवन ये क्या है, हाइब्रिड डेंसिटी, और वन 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 ये क्या है बेटा, लो डेंसिटी के बैंड।
अब टेलर एंड his colleagues ने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया 1958 में। इन्होंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया विसिया फैबा पे, या इसको हम फैबा बीन्स भी कहते हैं, हमने पहले भी डिस्कस किया था। लेकिन जैसे मैथ्यू मिजल्सन ने heavy isotope of nitrogen use किया, वैसे ही इन्होंने रेडियो एक्टिव थाइमिडीन यूज किया। अब वहाँ पर तो हम caesium, uh, chloride density gradient use कर रहे थे क्योंकि डिफरेंस था डेंसिटी के बेसिस पर, लेकिन यहाँ पर डिफरेंस है रेडियो एक्टिविटी के बेसिस पर। एक में रेडियो एक्टिविटी दिखाई देगी, एक में नहीं देगी। तो रेडियो एक्टिविटी के बेसिस पर डिफ्रेंशिएट करेंगे, that means हम ऑटोबायोग्राफी करेंगे। ऑटोबायोग्राफी क्या होती है बेटा, जब उनके ऊपर हम रेज डालेंगे तो जहाँ पे रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल होगा वो फ्लोरेस करेगा, चमकेगा, तो हमें पता चल जाएगा कि रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल कौन से स्टैंड में है और कौन से में नहीं है। लेकिन बेटा इन एक्सपेरिमेंट में हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप रीडिंग लोगे तो रीडिंग लेते टाइम ये बात हमेशा ध्यान रखनी है कि आप रीडिंग डेंसिटी मेजर करने के लिए जो डीएनए आप लेते हो वो हमेशा डबल स्टैंडर्ड डीएनए होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? डबल स्टैंडर्ड, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि the extracted DNA that remained as double stranded helix, उसी की डेंसिटी आपको मेजर करनी है। कहीं आप गलती से ऐसा डीएनए स्ट्रैंड ना ले ले जो सिंगल स्ट्रैंडेड हो, जिसने रेप्लिकेशन पूरा ही नहीं किया हो। तो हमें जब हम सैंपल लेते हैं तो ये चीज हमें ध्यान रखनी है कि हमें डेंसिटी ऐसे डीएनए स्ट्रैंड्स की ही मेजर करनी है जो डबल हेलिक्स के फॉर्म में हो, सिंगल हेलिक्स के फॉर्मेशन में ना हो। ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है। तो ये बेटा इंपॉर्टेंट है। अब एक क्वेश्चन ये आता है जो एनसीईआरटी ने पूछा है, ये मैं आपको बता देती हूँ। Can you recall what centrifugal force is and think why a molecule with higher mass और डेंसिटी वुड सेडिमेंट फास्टर? भाई सेंट्रीफ्यूगेशन में हमने पढ़ा कि हम सेंट्रीफ्यूगेशन फोर्स लगाते हैं, तो सेंट्रीफ्यूगेशन फोर्स कितना लगाएँगे और कितने टाइम के लिए लगाएँगे, तो ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पर हम जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दे रहे हैं वो 5000 आरपीएम का दे रहे हैं। आरपीएम मतलब राउंड पर मिनट। जो हमने टेस्ट ट्यूब ली थी ना बेटा, वो एक मिनट में इतने राउंड लेगी। वो जो सेंट्रीफ्यूगेशन ट्यूब होती है उसमें ऐसे रोटेट करती है, तो वो एक मिनट में कितने राउंड लेगी? 5000 राउंड लेगी, ठीक है। तो इस स्पीड पे हमने डीएनए को रखा है और इस स्पीड पे हम कई घंटों के लिए रखेंगे। टाइम फिक्स नहीं है, टाइम तब तक हम देंगे जब तक कि डीएनए एक फिक्स पोजीशन पे ना आ जाए, ट्यूब में किस पे ना चला जाए, एक फिक्स पोजीशन पे ना चला जाए, ठीक है।
बेटा डीएनए जिसके डेंसिटी हाई होती है वो फास्टली क्यों सेडिमेंट होता है? क्योंकि हाई डेंसिटी के मॉलिक्यूल पे ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है वो भी हाई लगता है, because of high gravitational force. तो एन फिफ्टीन अगर दोनों स्टैंड पे हो तो हैवी डेंसिटी का डीएनए बन जाता है, तो वो फास्टली सेडिमेंट होगा, तो वो बॉटम में चला जाएगा। जिसका एक स्टैंड फिफ्टीन वाला है और एक फोर्टीन वाला, वो इंटरमीडिएट डेंसिटी का है, हाइब्रिड डेंसिटी का है, तो वो बीच में सेटल हो जाएगा। और जिसके दोनों नाइट्रोजन फोर्टीन वाले हैं दोनों स्टैंड पे, वो लो डेंसिटी का है, वो टॉप पे रहेगा, उसको सेडिमेंट होने में टाइम लगता है। तो जब तक सेडिमेंटेशन कंप्लीट नहीं होता है, और सेडिमेंटेशन कब कंप्लीट होगा? जब आपका डीएनए एक फिक्स पोजीशन एक्वायर कर ले, that means और टाइम देने के बाद भी डीएनए अपनी पोजीशन को चेंज ना करे, that means उसका सेडिमेंटेशन क्या हो चुका है बेटा, कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से हम पता लगाते हैं। तो ये था आपका DNA Replication का एक्सपेरिमेंटल प्रूफ। बहुत बार एग्जाम्स में आया और एनसीईआरटी ने एक और क्वेश्चन पूछ लिया, अगर ई कोलाई को हम 80 मिनट के लिए अलाउ कर दें तो लाइट और हाइब्रिड डेंसिटी का क्या रेशियो आएगा? ये हम पहले ही मैं आपको बता चुकी हूँ, 60, अ, मिनट के बाद हमें 6 प्रोजेनी डीएनए मिलेंगे, 6 लाइट डेंसिटी के और 2 हाइब्रिड के, 8 टोटल आपको प्रोजेनी मिलेंगे। और 80 मिनट के बाद हमें 14 लाइट डेंसिटी के और 2 हाइब्रिड डेंसिटी के सेवन रेशियो वन में मिलेंगे। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं बेटा। ये था आपका आज का टॉपिक। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स आपके हैं तो आप क्लियर कर सकते हैं।